नमस्कार दोस्तों, मैं लतिका शर्मा kundli tv देख रहे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज मेरे साथ बने हुए हैं वैदिक एस्ट्रोलॉजर नरेश कुमार जी। नमस्कार नरेश जी।
नमस्कार।
गुरु का जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है उसका क्या असर होगा बारह राशियों पर, आज हम इसकी चर्चा करेंगे नरेश जी से। लेकिन आज जो हम राशि की बात कर रहे हैं वो है मकर राशि। तो जानते हैं इससे पहले कि गुरु का राशि परिवर्तन किस दिन होने वाला है और क्या समय रहेगा इसका।
देखिए लतिका, गुरु का जो राशि परिवर्तन है वो 6 अप्रैल को होगा।
जी।
5 अप्रैल मिडनाइट को गुरु मकर राशि से निकलकर धनु राशि में चले कुंभ राशि में चले जाएंगे।
जी।
ये भी शनि की राशि है, ये भी शनि की राशि है।
जी।
यहाँ पर गुरु का ट्रांजिट 6 अप्रैल से शुरू है। 20 जून को गुरु वक्री हो जाएंगे। वक्री होकर चौदह सितंबर तक जो है दोबारा यहाँ पर आ जाएंगे। चौदह सितंबर को यहाँ आएंगे वक्री अवस्था में ही।
जी। जी।
अठारह अक्टूबर को मार्गी होंगे। मार्गी होने के बाद फिर इक्कीस नवंबर को यहाँ पर आ जाएंगे।
जी।
इसके बाद तेरह अप्रैल तक गुरु यहीं पर रहेंगे।
जी।
तो मोटे तौर पर गुरु का जो राशि परिवर्तन है वो कुंभ राशि में दस महीने रहेगा अगले छह अप्रैल से लेकर तेरह अप्रैल दो हज़ार बाईस तक।
दो बाईस तक। जी।
तो गुरु यहाँ पर यदि हम मकर राशि की बात करें तो लगन से निकल जाएंगे। लगन से गुरु का निकलना अपने आप में बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है।
जी।
हालांकि दूसरे भाव में भी गुरु ठीक है, प्लेसमेंट अच्छी, बुरी प्लेसमेंट नहीं है। छः आठ बारह से तो अच्छी होती है, लेकिन लगन से निकल जाना एक अच्छी चीज़ नहीं है।
जी।
यहाँ पर ऑलरेडी लगन में शनि चल रहे हैं, तो ये राशि खास तौर पर रिलेशनशिप को लेकर बड़ी दिक्कत में है इन दिनों में।
जी।
उसका कारण यह है कि शनि की सीधी दृष्टि सप्तम सप्तम पे आ रही है। ये रिलेशनशिप का भाव होता है, मैरिज का भाव होता है। मैरिड जो कपल है उनको उन, उनकी लाइफ में ऑलरेडी बहुत दिक्कत चल रही है।
जी।
यहाँ पर मंगल राहु की युति बनी हुई है।
जी।
ये भाव होता है रिलेशनशिप का भाव। यहाँ से रिश्ता देखा जाता है, यहाँ से अफेयर्स देखे जाते हैं।
जी। जी।
यहाँ पर भी स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, ना तो सिंगल्स के लिए अच्छी स्थिति चल रही थी, ना मैरिड के लिए अच्छी स्थिति चल रही थी।
जी।
तो ये ये राशि ऑलरेडी रिलेशनशिप को लेकर बड़ी दिक्कत में है। गुरु की गुरु के यहाँ से हटने से, गुरु क्योंकि गुरु की दृष्टि यहाँ पर कुछ बैलेंस कर रही थी, गुरु के यहाँ से हटने से इस राशि के लिए रिलेशनशिप वाला जो सिनेरियो है वो ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया है।
जी।
तो गुरु का जो राशि परिवर्तन होगा, यहाँ पर गुरु जब बैठेंगे इस राशि के लिए खास तौर पर, तो छठे देखेंगे सबसे पहले, अष्टम को देखेंगे सीधी दृष्टि से और दशम को देखेंगे। अब शनि की दृष्टि यहाँ पर दशम पर ऑलरेडी पड़ रही है।
हम्म।
एक मेलाफिक और एक बेनाफिक जब एस्पेक्ट आती है तो ये एक्टिवेट हो जाता है, ये राशि एक्टिवेट हो गई है। तो दशम एक्टिवेट हो गया है इस कुंडली में, कर्म स्थान एक्टिवेट हो गया है।
जी। जी।
कर्म के लिहाज से बहुत अच्छा है, प्रोफेशन के लिहाज से बहुत अच्छा ट्रांजिट रहेगा। हर भले भले ही लगन से निकल गए हैं, लेकिन चूंकि दो दृष्टियां पड़ रही हैं दशम के ऊपर, तो कर्म के लिहाज से बहुत अच्छा है।
जी।
रिलेशनशिप के लिए ऑलरेडी मैंने बता दिया क्योंकि शनि की सीधी दृष्टि अब आ गई है, गुरु यहाँ से निकल गए हैं, तो रिलेशनशिप को लेकर दिक्कत वाली स्थिति अभी रहेगी।
जी।
ये कर्म के लिए इसलिए भी बहुत अच्छा है लतिका, क्योंकि ये जो भाव होता है इसको लिटिगेशन, एलिगेशन, बीमारी का भाव कहा जाता है यदि हम लगन कुंडली देखते हैं।
जी।
लेकिन यही भाव छठा भाव इस भाव का नौवां भाव होता है। यदि हम यहाँ से काउंट करते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो यहाँ से ये भाग्य स्थान है, ये कर्म का भाग्य है।
जी। जी।
यहाँ पर भी गुरु की दृष्टि, यहाँ पर भी गुरु की दृष्टि, यहाँ पर भी गुरु की दृष्टि। तो कर्म के लिहाज से तो बहुत अच्छा है। जिनकी प्रमोशन रुकी हुई है, जिन्होंने जॉब चेंज करनी है, उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी अगले एक साल में, क्योंकि ये ये दोनों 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 पर गुरु की दृष्टि है।
जी। जी।
हालांकि छठा भाव अच्छा नहीं होता, मैं बार बार कह रहा हूँ, लिटिगेशन एलिगेशन बीमारी का भाव होता है। लेकिन यदि आपकी कुंडली में कहीं कोर्ट केस चल रहा है, आपके कोई कोई कोर्ट केस चल रहा है मकर राशि के लिए खासतौर पर, यदि किसी के साथ लिटिगेशन है, एलिगेशन है, कोई विवाद चल रहा है पुराना, तो वो सारे सॉर्ट आउट हो जाएंगे, क्योंकि गुरु की दृष्टि इस भाव पर है। तो यहाँ पर आपके लिए ये एक तरीके से अच्छी है।
जी।
यहाँ पर यदि आपका पैसा दबा हुआ है कहीं पे या हिडन मनी है, रिसर्च का यदि आप काम करते हैं, तो यहाँ पर गुरु की दृष्टि बहुत अच्छी है आपके लिए। तो हालांकि लगन से निकल गए हैं गुरु, दूसरे में आ गए हैं, लेकिन दृष्टियां गुरु की बहुत अच्छी हैं।
जी।
एक चीज अच्छी नहीं है इसके लिए, क्योंकि गुरु इस कुंडली में बारहवें भाव के मालिक हैं और तीसरे भाव के मालिक हैं। ये दोनों ही भाव अच्छे नहीं होते। ये बारहवां भाव वैसे ही खर्चे का भाव है, मोक्ष का भाव है, हॉस्पिटलाइजेशन का भाव है। ये भाव जो है वो अष्टम से अष्टम होता है। यहाँ से हम काउंट करते हैं लतिका, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो अष्टम का अष्टम, ये दो भावों के मालिक गुरु हैं।
जी। जी। जी।
यदि कुंडली में महादशा या अंतर्दशा गुरु की चल रही है तो चलनी तो लंबी है, क्योंकि गुरु सोलह साल चलते हैं, तो वो वो स्थिति आपके लिए ऑलरेडी अच्छी नहीं चल रही है।
जी। जी।
उसके लिए आपको गुरु का उपाय जरूर करना चाहिए।
जी।
पुखराज मत धारण कर लीजिएगा। काफ़ी एस्ट्रोलॉजर जो है वो पुखराज धारण करवा देते हैं कि गुरु आपकी कुंडली में अच्छा नहीं है या गुरु की महादशा चल रही है या अंतर्दशा चल रही है। पुखराज धारण करते वक्त ये जरूर ध्यान रखिएगा कि गुरु इस भाव के भी मालिक है, इस भाव के भी फल करने शुरू कर देंगे पुखराज पहनेंगे तो।
जी।
तो पुखराज मत पहनिएगा। गुरु के दूसरे उपाय आप कर सकते हैं। पीला धागा धारण करिए, जैसे मैंने मोली धारण की हुई है, यहाँ पर पीला धागा धारण कर लीजिए।
जी।
पीला रुमाल अपने पास रखिए, पीली चीज़ों का सेवन करिए। आप केसर का सेवन कर सकते हैं, दूध में हल्दी डालकर पी सकते हैं। ये कुछ उपाय हैं गुरु के जो आपको करने चाहिए।
जी। ले, अ, साथ ही जानते हैं सेहत के मामले में थोड़ा सा बताइएगा नरेश जी कि मकर राशि वालों के लिए गुरु का राशि परिवर्तन सेहत के हिसाब से कैसा चलेगा?
सेहत के लिहाज से गुरु, देखिए दो भाव होते हैं जहाँ से सेहत देखी जाती है लतिका।
जी।
यहाँ से हम बीमारी देखते हैं, ऐसी बीमारी जिसका इलाज हो जाता है, जो टाइमली क्योर हो जाती है।
जी। जी।
ये भाव होता है लंबी बीमारी का, यहाँ से लंबी बीमारी देखी जाती है, मेजर दुर्घटना यहाँ से होती है।
जी।
तो दोनों भावों पर गुरु की दृष्टि है। सेहत के लिहाज से ये बहुत अच्छा है। यदि आपकी कोई पुरानी डिजीज चल रही है तो उसमें रिकवरी के संकेत यहाँ पर मिलने शुरू हो जाएंगे आपको छः अप्रैल के बाद ही।
जी।
जैसे ही राशि परिवर्तन होगा, गुरु एक दो डिग्री का मूवमेंट लेंगे तो यहाँ पर ये भाव एक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर गुरु की दृष्टि आपको लंबी बीमारी से रिकवरी देगी। या यहाँ इस भाव पर गुरु की दृष्टि आपको बीमार होने नहीं देगी। बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी आपके लिए शारीरिक दिक्कत नहीं आने वाली है।
जी।
तो health health point of view से यदि हम देखते हैं तो उसके लिए गुरु का ट्रांजिट जो है वो बहुत अच्छा है आपके लिए इस राशि के लिए।
जी। तो ये था मकर राशि वालों के लिए गुरु का राशि परिवर्तन कैसा रहेगा, यानी कि रिलेशनशिप में जो लोग हैं या फिर जो लोग शादीशुदा हैं उनको थोड़ा सा संभल कर रहने की ज़रूरत है। सेहत के हिसाब से आपका जो राशि परिवर्तन होने जा रहा है गुरु का वो ठीक ठाक ही रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आने वाले एपिसोड में फिर से चर्चा करेंगे अगली राशि के बारे में। तब तक के लिए आप सब हमारे साथ बने रहें kundli tv पर। धन्यवाद।
धन्यवाद।